हाय एवरीवन, मैं हूं सावित्री और आप देख रहे हैं RadhaKiRasoiBySJs। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूं पंजाबी कढ़ी की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को राधे राधे। तो फ्रेंड्स, आज की कढ़ी मैं ऐसा बनाऊंगी जो कि बनाने में बहुत ही आसान और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। एक बार आप बनाएंगे तो इसके स्वाद को भूल नहीं पाएंगे। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं मेरे तरीके से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पंजाबी कढ़ी बनाने के लिए एक बाउल में आधा कप बेसन लेंगे। ये नॉर्मल बेसन है, आपके पास मोटा पतला जो भी है ले सकते हैं पकौड़े के लिए। दो प्याज मीडियम साइज़ की है, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, दोनों एक ही में है। और यहाँ पे दो से तीन हरी मिर्च है बारीक कटी हुई डालेंगे यहाँ पे। और फ्रेंड्स, यहाँ पे लहसुन अदरक को दरदरा कूट लिए हैं, एक एक चम्मच है। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच अजवाइन पाउडर है। अगर आप अजवाइन का पाउडर डालेंगे तो इससे बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है। नमक स्वादानुसार, बारीक कटी हुई धनिया, थोड़ा सा पानी डालकर इसको मिला लेंगे अच्छी तरह से। और फ्रेंड्स, ये मैं पकौड़े के लिए तैयारी कर रही हूँ, तो इसका पकौड़ा बनाना है, तो बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं बनाना है, इस मिश्रण को थोड़ा सॉफ्ट ही रखना है। और यहाँ पे एक चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे, इससे थोड़ा पकौड़े सॉफ्ट बनेंगे। थोड़ा सा पानी और डालकर इसको नरम कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर ज़रूर डालें, थोड़ा सा पकौड़े इससे सॉफ्ट होते हैं और फूले फूले बनते हैं, अंदर से स्पॉन्जी रहते हैं। तो आप देख सकते हैं मिश्रण की कंसिस्टेंसी ऐसे ही रहेगी। यहाँ पे तेल गर्म होने के लिए रख दिए थे पहले से, और इसे मीडियम हीट पे तलना है, बहुत हाई हीट तेल में नहीं तलना है। तो आप ध्यान दें, यहाँ पे मीडियम हीट ही तेल होना चाहिए। और पकौड़ों को अपने मनपसंद साइज रख सकते हैं इसकी। मैं थोड़ा छोटे-छोटे ही रख रही हूँ, मैं बहुत बड़ा नहीं कर रही हूँ, इसलिए इसको थोड़ा सा एक साइड से सीखने देंगे, उसके बाद इसकी पलटी करेंगे और इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और अंदर से ये पकौड़े अच्छे से पक ना जाए, तब तक इसे फ्राई करना है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है। तो अब यहाँ पे पकौड़ों को निकाल लेंगे एक प्लेट में। पकौड़े अच्छे से पक चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है ये कढ़ी और बनाने में बहुत ही आसान है। सेकेंड बैच भी इसी प्रकार से फ्राई कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सेकेंड बैच भी बनकर तैयार है, अब इसे भी निकाल लेते हैं।
यहाँ पे लेंगे एक मिक्सर जार, इसमें आधा कप बेसन लेंगे, तीन चौथाई कप दही है फ्रेंड्स, तो आप ध्यान दें, आधा कप बेसन, तीन चौथाई कप दही, मतलब बेसन से थोड़ा सा ज़्यादा दही होनी चाहिए। इसका पेस्ट बनाएंगे थोड़ा अच्छे से, ताकि ये पीस देंगे तो स्मूथ हो जाएगा। इसलिए आप मेजरमेंट के लिए अपने घर की कोई भी कटोरी कप सेट कर सकते हैं, उसी से मेजरमेंट करेंगे, रेशो एकदम परफेक्ट आएगा। तो यहाँ पे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे इसको। यहाँ पे अभी बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, ढाई से तीन गिलास यहाँ पे पानी ऐड कर रहे हैं। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर है, हल्दी पाउडर को इसी टाइम मिला देंगे अच्छी तरह से, ताकि इसमें थोड़ा सा गुठली न रहे, नहीं तो फिर दिक्कत होगा। दो से तीन चम्मच यहाँ पे देसी घी लेंगे, आधा चम्मच मेथी दाना, आधा चम्मच सरसों दाना, आधा चम्मच जीरा डालेंगे और थोड़ा सा यहाँ पे बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे। आप अगर लहसुन खाना नहीं पसंद करते हैं तो स्किप कर सकते हैं। दो से तीन हरी मिर्च है जिसको बारीक काट ली हूँ, दो पिंच हींग है, दो लाल है, सॉरी दो लाल मिर्च डालेंगे, आठ से दस करी पत्ता डालेंगे। करी पत्ते से बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है कढ़ी में, तो करी पत्ता आप ज़रूर यहाँ पे ऐड करें। थोड़ा सा इसको भून लेंगे लहसुन को गोल्डन ब्राउन होने तक, ताकि लहसुन में सौंधापन आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारे चीज़ भून चुके हैं। अब ये जो बेसन और दही वाला मिश्रण है इसको डाल देंगे और एक हाथ से चलाते रहेंगे, नहीं तो ये तले में जम जाएगा। बेसन है, बेसन की वजह से जल जाता है और दही भी है तो फट भी जाएगी, इसलिए अब थोड़ा-थोड़ा यहाँ पे पानी डाल देंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पे चार से साढ़े चार गिलास पानी ऐड की हूँ टोटल, मतलब सवा लीटर पानी ऐड की हूँ। आप कितनी गाढ़ी या पतली कढ़ी खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। मुझे थोड़ा सा गाढ़ी कढ़ी अच्छी लगती है, बहुत ज़्यादा पतली नहीं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बॉयल आ चुका है और जैसे बॉयल आ चुका है इसमें कलर भी बहुत प्यारा आ चुका है। तो फ्रेंड्स इसे लगातार चलाते हुए थोड़ी देर तक पकाए हैं और यहाँ पे पकौड़े भी ऐड कर देंगे। पकौड़ों के साथ बस दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। और यहाँ पे फ्रेंड्स सॉरी कैमरा बंद हो, कैम, कैमरा ऑफ था, नमक डाली हूँ बॉयल आने के बाद स्वादानुसार। तो आप यहाँ पे नमक ऐड कर दें, बॉयल आने के बाद ही नमक ऐड करें। और यहाँ पे दो से तीन चम्मच वापस फिर से घी लेंगे।
आधा चम्मच जीरा डालेंगे। दो लाल मिर्च है। जीरा और मिर्च के चटकने के बाद थोड़ा सा एक चम्मच डालेंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से थोड़ा सा कढ़ी में कलर बहुत अच्छा आएगा। कश्मीरी लाल मिर्च तीखी नहीं होती है, लेकिन सब्जी हो या किसी भी रेसिपी में रंगत बहुत अच्छी आती है। तो यहाँ पे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किए हैं और आप देख सकते हैं कि कढ़ी बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, अब इसको मिला लेंगे अच्छी तरह से और देख सकते हैं कश्मीरी लाल मिर्च से कलर कितना प्यारा आया हुआ है कढ़ी में। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करना चाहें तो चाहें करें, नहीं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही स्वादिष्ट कढ़ी बनी हुई है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। यकीन नहीं मानेंगे, आप एक बार ट्राई करेंगे तभी आपको पता चलेगा कि ये कढ़ी कितनी स्वादिष्ट बनी हुई है। इसको आप चावल, सिंपल चावल या तो जीरा राइस के साथ एंजॉय कर सकते हैं। कढ़ी रोटी के साथ भी बहुत अच्छी लगती है, तो आप जिसके साथ चाहें एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार कढ़ी बनकर तैयार है। इसके पकौड़े को दिखाती हूँ, बहुत ही स्पॉन्जी बना हुआ है, सॉफ्ट। आप देख सकते हैं कि चम्मच से काट रही हूँ तो बहुत ही आसानी से बिखर जा रहा है। तो फ्रेंड्स, इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। मैं कई बार कह चुकी, जब तक इस रेसिपी को आप ट्राई नहीं करेंगे इसकी वैल्यू नहीं समझेंगे। अब इसके बाद आपको कौन सी रेसिपी चाहिए, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।